NEGOTIABLE INSTRUMENT ACT, ध्यान से सुनिएगा, इस चैप्टर को खाली समझना है, समझ के छोड़ देना है। एक बार अच्छा से समझ लेंगे सब चीज अच्छा से समझ में आ जाएगा। स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली। NEGOTIABLE INSTRUMENT का मीनिंग क्या होता है, ठीक है। NEGOTIABLE INSTRUMENT में सिर्फ इतना ही याद रखना है, NEGOTIABLE INSTRUMENT means a bill of exchange, promissory note और चेक। ये तीन ही NEGOTIABLE INSTRUMENT होते हैं। तो NEGOTIABLE INSTRUMENT का मतलब ही याद रखिएगा, bills of exchange, promissory note और चेक। अब डिटेल में एक एक चीज को पढ़ेंगे। और एक चीज याद रखिएगा, NEGOTIABLE INSTRUMENT freely transferable instrument होता है, ठीक है। दो पॉइंट आपको याद रखना है यहाँ पर। देखिए, NEGOTIABLE INSTRUMENT मतलब बिल्स ऑफ एक्सचेंज, चेक और प्रोमिसरी नोट, बस। NEGOTIABLE INSTRUMENT क्या है? फ्रीली ट्रांसफरेबल इंस्ट्रूमेंट है, जो एक आदमी से दूसरा आदमी के, के पास फ्रीली ट्रांसफर हो सकता है। अब मीनिंग देखिए, अब प्रोमिसरी नोट का मीनिंग देखिए, अब डिटेल में आपको समझ में आएगा सब चीज। प्रोमिसरी नोट क्या है समझिए। प्रोमिसरी नोट ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। प्रोमिसरी नोट एक तो NEGOTIABLE INSTRUMENT होता है, ये आपको पता है, it is a NEGOTIABLE INSTRUMENT, ठीक है, in which a person promise to pay some money to another person. क्या है चीज को समझिए। बोलता है प्रोमिसरी नोट एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है जिसमें एक आदमी दूसरा आदमी को प्रॉमिस करता है कि हम आपको कुछ पैसा देंगे। तो ये क्या चीज है, ध्यान से समझिए चीज को। बोलता है प्रोमिसरी नोट एक रिटर्न प्रॉमिस होता है, याद रखिएगा, it must be in return, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल से आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल में देखिए, ए ने बी को एक लोन दिया, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ए ने बी को लोन दिया, ठीक है, बी ने प्रॉमिस किया कि हम आपका लोन का पैसा तीन महीना बाद वापस कर देंगे, काम खत्म। ध्यान से सुनिएगा, ए ने बी को लोन दिया एक लाख रुपया का, बी ने प्रॉमिस किया कि हम आपका लोन तीन महीना बाद वापस कर देंगे, तो बी जो प्रॉमिस कर रहा है ए को, वह रिटर्न में देगा। एग्जाम्पल हम दिखाएँगे, प्रोमिसरी नोट का एक्चुअल पिक्चर दिखाएँगे कैसा होता है आपको, लेकिन बेसिक को समझिए। बी प्रॉमिस कर रहा है ए को कि हम आपका लोन का पैसा वापस कर देंगे, और ये जो प्रॉमिस है रिटर्न में होनी चाहिए, ओरल नहीं होनी चाहिए, रिटर्न में होनी चाहिए। इसी को बोलते हैं प्रोमिसरी नोट। प्रोमिसरी नोट में मतलब क्या है, एक आदमी दूसरा को प्रॉमिस करेगा कि हम आपका पैसा वापस कर देंगे, सिंपल सा बात है। तो ये क्या है, एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है जिसमें एक आदमी, in which a person promise to pay some persons to pay some money.
ठीक है, अब देखिए इसमें दो पार्टी होता है, एक होता है मेकर और दूसरा होता है पेई। पेई याद रखिएगा, मेकर मतलब जो आदमी प्रोमिसरी नोट बनाता है, person making promissory note. A ने बी को लोन दिया तो बी जो लोन लेने वाला है वो प्रोमिसरी नोट बनाएगा, तो बी जो प्रॉमिस करता है पैसा दे देंगे वही प्रोमिसरी नोट बनाएंगे, ये याद रखिएगा। तो ए ने बी को पैसा दिया, जिम्मेदारी किसकी है? बी की जिम्मेदारी है ए को पैसा वापस कर दे। तो बी प्रॉमिस करेगा ए को कि हम आपको पैसा दे देंगे, तो ये प्रॉमिस रिटर्न में होनी चाहिए। तो मेकर मतलब क्या, जो आदमी प्रॉमिस कर रहा है, पर्सन मेकिंग प्रोमिसरी नोट, जो प्रोमिसरी नोट बना रहा है। और पेई मतलब वह आदमी जो पैसा रिसीव कर रहा है, person to whom the amount of note is payable, जिसको प्रोमिसरी नोट बना के दिया जा रहा है उसको पेई बोलते हैं। तो एक एग्जांपल देखिए, promissory note, actual promissory note का पिक्चर देखिए तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। सिंपल सा बात है, प्रोमिसरी नोट कब बनेगा? जब एक आदमी दूसरा आदमी को पैसा लेगा, ए ने बी को पैसा दिया और बी प्रॉमिस कर रहा है कि हम आपका पैसा वापस कर देंगे, इसीलिए प्रॉमिस वर्ड से प्रोमिसरी नोट जनरेट हुआ है। तो बी प्रॉमिस कर रहा है और ये प्रॉमिस रिटर्न में होनी चाहिए, इसी को बोलते हैं प्रोमिसरी नोट। क्या क्या चीज होना चाहिए देखिए, ए ने बी को पैसा दिया, सिंपल भाषा में समझिए, जब ए ने बी को पैसा दिया और बी प्रॉमिस कर रहा है कि हम ए का पैसा वापस कर देंगे, तो क्या दोनों का नाम होना चाहिए? लॉजिक, लॉजिक एकदम सिंपल भाषा में सुनिए, कुछ भी बनाएगा उसमें मेकर और पेई का नाम होना चाहिए। देखिए मेकर और पेई का यहाँ नाम, किस डेट में बनेगा वो होना चाहिए, सिंपल भाषा में किस डेट में बनेगा वो होना चाहिए। साइन कौन करेगा? जो प्रॉमिस कर रहा है, जो मेकर है वो साइन करेगा। सिंपल सा चीज है। एक अमाउंट भी होना चाहिए यहाँ पर, सिंपल सा लॉजिक, लॉजिक से पढ़ेंगे एकदम याद रहेगा। अब देखिए प्रोमिसरी नोट क्या है। प्रोमिसरी नोट एक NEGOTIABLE INSTRUMENT हमको पता है। प्रोमिसरी नोट एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है इन विच एक आदमी प्रॉमिस करता है दूसरा आदमी को कि हम आपका पैसा दे देंगे और यह प्रॉमिस रिटर्न में होनी चाहिए। तो it is a NEGOTIABLE INSTRUMENT in which a person promise to pay some money to another person. इसमें दो पार्टी होती है, in which there are two parties. Party का नाम है maker and maker and pay. तो मेकर मतलब कौन? जो आदमी प्रॉमिस कर रहा है, मतलब B, person making promissory note, जो प्रॉमिस कर रहा है वही प्रोमिसरी नोट बनाएगा, उसको बोलते हैं मेकर। और पेई मतलब जिसको पैसा वापस दिया जाएगा, जिसको प्रोमिसरी नोट दिया जाएगा। ठीक है, सिंपल सा चीज समझ में आ गया। प्रोमिसरी नोट क्या है? एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है जिसमें एक आदमी प्रॉमिस करेगा, दूसरा आदमी को हम आपका पैसा वापस दे देंगे। सिंपल सा चीज यही है और कुछ नहीं है। अब देखिए एसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या क्या, एकदम सिंपल भाषा में आप बेवकूफ है सोच लीजिए और हमको कुछ नहीं आता है, एकदम क्लास वन के बच्चे हैं, तो क्या क्या होना चाहिए याद रखिए। दूसरा आदमी पैसा के बारे में बात कर रहा है, प्रॉमिस, तो प्रॉमिस क्या होनी चाहिए? रिटर्न में होनी चाहिए, हवाबाजी नहीं, रिटर्न में होनी चाहिए, याद रखिएगा। तो एसेंशियल रिक्वायरमेंट रिटर्न में होना चाहिए।
नाम ऑफ दोनों का नाम होना चाहिए, पैसा लेने वाले का पैसा देने वाले का, name of the maker and name of the payee होना चाहिए, डेट होना चाहिए, भैया कब दोगे, डेट होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए ना, कोई भी कुछ डॉक्यूमेंट बना देगा तो उसका वैलिडिटी कब है, सिग्नेचर होना चाहिए। अमाउंट क्या होना चाहिए उसमें, एकदम सर्टन अमाउंट होना चाहिए, और ये अनकंडीशनल होता है, याद रखिएगा, कोई कंडीशन शर्त नहीं होनी चाहिए प्रोमिसरी नोट के साथ, और स्टाम्प्ड होना चाहिए। बस ये बेसिक कंडीशन है, सिंपल सा चीज है, आप समझ जाएंगे, एक बार और पढ़ लीजिएगा। दूसरा चीज समझिए, ये प्रोमिसरी नोट का पिक्चर देख लीजिएगा, ये सिंपल सा भाषा में आप लिख सकते हैं इसको। अब, अब नया चीज में आ जाइए, अब आता है बिल्स ऑफ एक्सचेंज। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, बिल्स ऑफ एक्सचेंज ये समझ में आता है, it is a NEGOTIABLE INSTRUMENT, ये चीज समझ में आता है। Promissory note, bills of exchange, cheque, तीनों में ये चीज लिखना ही है। ये एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है, ये समझ में आ गया। बिल्स ऑफ एक्सचेंज में आगे क्या लिखता है देखिए, it is a negotiable instrument in writing containing an unconditional order. तो क्या है बिल्स ऑफ एक्सचेंज क्या है, एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है रिटर्न में, जिसमें ऑर्डर दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा, ऑर्डर। ध्यान से समझिएगा, प्रोमिसरी नोट में क्या हो रहा था, एक आदमी प्रॉमिस कर रहा था कि हम आपका पैसा वापस कर देंगे। बिल्स ऑफ एक्सचेंज में ऑर्डर दे रहा है, पैसा वापस दो भाई, ऑर्डर दे रहा है। तो ऑर्डर कौन दे सकता है, सिंपल सा भाषा में, जो हमको पैसा दिया है, जिसका पैसा है वही ऑर्डर दे सकता है। तो बिल्स ऑफ एक्सचेंज एक तो क्या है, रिटर्न ऑर्डर है, याद रखिएगा बस। नेक्स्ट प्रोमिसरी नोट क्या है, रिटर्न प्रॉमिस है, हम पैसा वापस कर देंगे। Bills of exchange written order है, भैया ऑर्डर दे रहे हैं कि पैसा वापस कर दो, और पैसा रिटर्न ऑर्डर कौन दे सकता है, जो पैसा दिया है, जिसका पैसा है, याद रखिएगा। सिंपल भाषा में यही है। तो इसको ऐसे लिखिएगा, it is a negotiable instrument in written, in writing containing an unconditional order. याद रखिएगा बिल्स ऑफ एक्सचेंज के अनकंडीशनल ऑर्डर है, प्रोमिसरी नोट अनकंडीशनल प्रॉमिस है, याद रखिएगा। और इसमें तीन पार्टी होती है, ड्रोअर, ड्रोई एंड पेई। ध्यान से सुनिएगा कि एग्जांपल ले रहे हैं, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। ए ने बी को कुछ माल बेचा, A supply goods to B on credit of rupees 10 lakh. A ने बी को 10 लाख का माल बेचा है, ठीक है। ए ने बी को बिल ड्रॉ किया, A draw a bill of 10 lakh to B. A ने बी को 10 लाख का बिल रेज किया और बी ने उसके रिगार्ड में पेमेंट कर दिया। तो इसमें तीन पार्टी होती है, ड्रोअर, ड्रोई एंड पेई। पेई का एकदम सिंपल सा है, जिसका पैसा, जिसको पैसा मिलने वाला है उसको पेई बोलते हैं। सिंपल सा चीज है, इसको हटा दीजिए। ड्रोअर और ड्रोई का समझिए। ड्रोअर मतलब जो बिल रेज करेगा, जो बिल बनाएगा, person who makes the bill is called drawer. और ड्रोई मतलब the person who accept the bill, जो पेमेंट करेगा बिल का उसको बोलते हैं ड्रोई।
तो ड्रोअर कौन हुआ, बिल कौन बनाएगा? ए यदि बी को 10 लाख का माल बेच रहा है तो ए सेलर है समझ लीजिए और बी बायर है, तो बिल कौन बनाएगा? सेलर। जो माल बेचेगा वही तो बिल बनाएगा, तो ए बिल बनाएगा। Person who make the bill is called drawer. तो ए यहाँ बिल बना रहा है 10 लाख का, ए को ड्रोअर बोलेंगे। बी मतलब the person who accept the bill, जो बिल का पेमेंट करेगा उसको बोलते हैं ड्रोई। जिसको पेमेंट करना है वो हो गया ड्रोई, याद रखिए। जिसको पेमेंट लेना है वो ड्रोअर हो गया और जिसको पेमेंट करना है वो ड्रोई हो गया। तो यहाँ पर ड्रोअर कौन होगा? ए होगा, और ड्रोई कौन होगा? बी होगा। तो सिंपल सा समझ में आया, बिल्स ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट में यह समझ में आ गया सर कि दोनों एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है। प्रोमिसरी नोट क्या है? रिटर्न में होना चाहिए, अनकंडीशनल प्रॉमिस है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज रिटर्न में होना चाहिए, अनकंडीशनल ऑर्डर है। बाकी तीनों में, दोनों में तीन, इसमें तीन पार्टी है, उसमें दो पार्टी, वो आप लिख दीजिएगा। अब देखिए फीचर्स, वैसे ही फीचर कैरेक्टरिस्टिक जो आया सब लिख दीजिएगा। ये रिटर्न में होना चाहिए, ड्रोअर और पेई का नाम होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, ये अनकंडीशनल होगा, स्टाम्प होगा इसमें, और पे होगा मनी में। दोनों मनी का ही बात कर रहा है, ये सिंपल सा चीज है। आगे आ जाइए, चेक। चेक के बारे में आपको सबको पता है, फिर भी सुन लीजिए, ध्यान से समझिएगा। चेक ये एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है, ये आपको पता है, और आप ये एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज की तरह होता है, ठीक है। तो ये लिखिएगा, it is a bills of exchange payable on demand. Cheque कब दिया जाता है? जब कोई डिमांड करेगा तब दिया जाता है, जब कोई मांगेगा तब चेक देंगे। तो it is a bills of exchange payable on demand. याद रखिए, चेक का बात आया तो माथा में क्या चीज आना चाहिए? Bank, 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 bank word आना चाहिए, क्योंकि चेक हमेशा बैंक का होता है। तो it's drawn from specific bank या स्पेसिफिक बैंकर, ये आप लिखिएगा। समझ में आ गया? चेक क्या होता है? कोई डिमांड करता है, कोई माँगता है तब देते हैं। It is payable on demand. दूसरा, ये बैंक से दिया जाता है, बैंक का दिया जाता है। तो ये ड्रॉ कहाँ से होता है? It's drawn from specific bank. दो या दो, दो लाइन आपको याद रहेगा। तीसरा, इसमें तीन पार्टीज होता है, ड्रोअर, ड्रोई एंड पे। देखिए इसमें तीन लाइन को पढ़ लीजिए, याद हो जाएगा सारा concept. It is payable on demand, it's drawn from a specific bank and there are three parties, drawer, drawee and payee. ध्यान से सुनिएगा, ए ने बी को दस हजार रुपया का चेक दिया, कौन सा बैंक का दिया? एक्सिस बैंक का दिया, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, पे मतलब ये समझ में आता है जिसको अल्टीमेट पैसा मिलता है। तो पैसा किसको मिल रहा है? बी को मिलता है। तो B is the payee, the person to whom payment is made is called payee. Drawer कौन हुआ? जो चेक के ऊपर साइन करेगा, याद रखिएगा। Customer who sign on the cheque is called drawer. Cheque पे साइन कौन दे रहा है? चेक ए दे रहा है, तो चेक किसका होगा? ए का होगा। ए उस पे साइन करेगा तो उसको बोलते हैं ड्रोअर। ड्रोई यहाँ पर कौन हो गया? एक्सिस बैंक। बैंक होता है ड्रोई, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए आगे समझिए।
देखिए एक सिंपल सा क्वेश्चन आता है, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। Promissory note, bills of exchange and cheque का एक डिफरेंस याद रखिएगा। NEGOTIABLE INSTRUMENT की मेरी एमसीक्यू क्लास जरूर देखिएगा, उसमें बहुत और मजा आएगा आपको, छोटा सा क्लास है। अब देखिए एक तो सिंपल सा डिफरेंस बता रहा हूं तीनों का, जो आपको समझना जरूरी है, आप जो लिख पाएंगे। सिंपल सा है। देखिए सबसे पहले पार्टीज, किसमें कितनी पार्टी होती है। प्रोमिसरी नोट में दो पार्टी होती है, maker and payee. Bills of exchange में तीन पार्टी होती है और चेक में तीन पार्टी होती है, drawer, drawee and payee. Simple सा चीज है। इसमें सेक्शन देखिए, चेक प्रोमिसरी नोट में कौन सा सेक्शन फोर है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में चार है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में पांच है और चेक में छह है। चार पांच छह इतना याद रखना। प्रॉमिस और ऑर्डर, प्रोमिसरी नोट एक प्रॉमिस है, बाकी बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक क्या है, ऑर्डर है, याद रखिएगा। स्टाम्प याद रखिएगा, चेक में कभी भी स्टाम्प नहीं लगता है, नॉट रिक्वायर्ड, लेकिन प्रोमिसरी नोट और बिल्स ऑफ एक्सचेंज में स्टाम्प लगाना पड़ता है। एक्सेप्टेंस याद रखिएगा सिर्फ बिल्स ऑफ एक्सचेंज का होगा और किसी का एक्सेप्टेंस दरकार नहीं है। क्रॉसिंग किस में करते हैं आपको पता है, सिर्फ चेक में क्रॉसिंग होता है और किसी में नहीं होता है, ठीक है। ग्रेस पीरियड चेक में अलाउड नहीं है, प्रोमिसरी नोट और बिल्स ऑफ एक्सचेंज में अलाउड है। अब इसकी दूसरी क्लास करेंगे, आज का क्लास इतना ही, थैंक यू।